बात करते हैं आज के दिन के सारे करंट अफेयर्स ताबड़तोड़ रिवीजन के साथ। दोस्तों बता दें, करंट अफेयर्स का नॉलेज हर किसी को होना चाहिए। आइए बात करते हैं आज के दिन के सारे करंट अफेयर्स ताबड़तोड़।
दोस्तों विश्व दूरसंचार व सूचना समाज दिवस कब मनाया जाता है? विकल्प है 17 मई, 16 मई, 18 मई या 15 मई। दोस्तों बता दें इसका सही जवाब होगा 17 मई। दोस्तों 17 मई को विश्व दूरसंचार व सूचना समाज दिवस मनाया जाता है। दोस्तों ये भी जानिए, तकनीक के उपयोग और वर्तमान में उसके प्रयोग के प्रति जागरूकता के लिए यह मनाया जाता है। दोस्तों ये भी जानिए, 17 मई के दिन ही अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ की स्थापना हुई थी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में किस देश ने सिंग यून 201 और 202 नामक दो उपग्रह लॉन्च किए हैं? बताइए। विकल्प है अमेरिका, चीन, इटली या जापान। दोस्तों इसका जवाब होगा चीन। दोस्तों चीन ने सिंग यून 201 और 202 नामक दो उपग्रह लॉन्च किए हैं। दोस्तों आपको ये भी जानना चाहिए, एशियन यूथ गेम्स 2021 चीन में होगा और 19वां एशियन गेम्स 2022 में होगा, चीन में ही होगा दोस्तों। और विंटर ओलंपिक गेम्स 2022 में चीन में ही होगा और एशियन पैरा गेम्स भी चीन में ही होगा 2022 में। दोस्तों ये भी जानिए, चीन ने नई डिजिटल करेंसी DCEP launch की थी। बताइए दोस्तों, केंद्र सरकार द्वारा राज्यों की उधार सीमा सकल राज्य घरेलू उत्पाद को बढ़ाकर कितना परसेंट कर दिया गया है? विकल्प है 3%, 4%, 5% या 3%। दोस्तों इसका जवाब होगा 5%। दोस्तों ये भी जानिए, वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए 3% से बढ़ाकर 5% कर दिया गया है। बताइए दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने कोविड-19 को ध्यान में रखते हुए एक वर्ष तक अपने वेतन का कितना परसेंट हिस्सा देने की घोषणा की? बताइए दोस्तों। विकल्प है 15%, 20%, 25% या 30%। दोस्तों जवाब है 30%। दोस्तों ये भी जानिए, भारत के ये 14वें राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी। दोस्तों ये भी जानिए, रामनाथ कोविंद जी बिहार के पूर्व राज्यपाल भी रह चुके हैं। हाल ही में अम्फान चक्रवात कहाँ उत्पन्न हुआ? बताइए दोस्तों, और इसका नामकरण किस देश ने किया है? बता दें दोस्तों, अम्फान चक्रवात उत्पन्न हुआ है बंगाल की खाड़ी में और इसका नामकरण थाईलैंड देश ने किया है। दोस्तों ये भी जानिए, चक्रवात के नामकरण के समूह में 8 देश शामिल थे। दोस्तों ये भी जानिए,
यह पश्चिम बंगाल और उड़ीसा राज्य को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा रक्षा क्षेत्र में प्रत्येक विदेशी निवेश की सीमा को बढ़ाकर कितने परसेंट कर दिया गया है दोस्तों? विकल्प है 30%, 40%, 49% या 74%। दोस्तों इसका जवाब होगा 74%। दोस्तों बता दें पहले 49 था, अब 74% हो गया है। बताइए दोस्तों, हाल ही में भारत के किस राज्य सरकार ने वृद्ध व्यक्तियों की सुरक्षा के प्रति जागरूकता के लिए मिशन ग्रैंड केयर की घोषणा की है? दोस्तों बताइए। विकल्प है राजस्थान, हरियाणा, महाराष्ट्र या केरल ने। दोस्तों इसका जवाब होगा केरल ने। दोस्तों ये भी जानिए, कुटुंब श्री मिशन के तहत जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई थी। बताइए दोस्तों, हाल ही में केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने ऑपरेशन ग्रीन्स के तहत कितने रुपए तक देने की घोषणा की है? दोस्तों इसका जवाब होगा 500 करोड़। दोस्तों ये भी जानिए, खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय द्वारा टमाटर, प्याज और आलू की आपूर्ति के लिए सन 2018 और 19 में इसकी शुरुआत की गई थी, लेकिन दोस्तों अब केंद्र सरकार द्वारा इसे सभी फलों व सब्जियों तक बढ़ा दिया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने विरोध के तरीके के रूप में झंडे को जलाने पर प्रतिबंध की घोषणा की है? बताइए। जर्मनी ने, अमेरिका ने, जापान ने या दोस्तों चीन ने? बताइए दोस्तों इसका जवाब होगा जर्मनी ने। दोस्तों बता दें, जर्मनी की राजधानी बर्लिन है, मुद्रा यूरो है और इसके चांसलर एंजेला मोर्केल हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, किस कंपनी ने एनिमेटेड इमेज या GIF बनाने वाली वेबसाइट giphy.com का अधिग्रहण किया है? बताइए दोस्तों। विकल्प है एप्पल, व्हाट्सएप, फेसबुक या ट्विटर। दोस्तों इसका जवाब होगा फेसबुक ने। दोस्तों ये भी जानिए, फेसबुक ने ही महिलाओं के प्रगति अभियान स्टार्ट किया था और साथ ही फेसबुक ने ही I for India अभियान भी शुरू किया था और फेसबुक ने ही गोल प्रोग्राम को भी शुरू किया था। दोस्तों ये भी जानिए, फेसबुक ने we think digital अभियान को भी शुरू किया था। इतना क्वेश्चन आप जानिए फेसबुक के बारे में, जो कि आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। बताइए दोस्तों, जम्मू कश्मीर बैंक के नए MD के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बताइए। जुबैर इकबाल को दोस्तों जम्मू कश्मीर बैंक के नए MD के रूप में नियुक्त किया गया है। दोस्तों ये भी जानिए, जम्मू कश्मीर बैंक के अध्यक्ष RK Chibber का कार्यकाल 3 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। दोस्तों ये भी जानिए, जम्मू कश्मीर बैंक की स्थापना 1 अक्टूबर 1938 को हुआ था और इसका मुख्यालय श्रीनगर में है।
आइए दोस्तों, राजीव गांधी न्याय योजना किस राज्य की सरकार ने शुरू करने की घोषणा की है? विकल्प है दोस्तों छत्तीसगढ़, राजस्थान, केरल या पंजाब। दोस्तों इसका जवाब होगा छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने। दोस्तों ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि राजीव गांधी की पुण्यतिथि 21 मई के दिन आने वाली है। दोस्तों ये भी जानिए, छत्तीसगढ़ राज्य सरकार मनरेगा के तहत सबसे अधिक रोजगार देने वाला राज्य बना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मई 2020 में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2015-2020 के बीच वन हानि की दर में कितने मिलियन हेक्टेयर की कमी हुई है? बताइए। 1 million hectare, 2 million hectare, 3 million hectare या 4? बताइए दोस्तों, इसका जवाब होगा 2 मिलियन हेक्टेयर की कमी हुई है। दोस्तों ये भी जानिए, पहले 12 मिलियन हेक्टेयर था, लेकिन अब जो है 12 मिलियन हेक्टेयर से घटकर 10 मिलियन हेक्टेयर हो गया है। अच्छा बताइए दोस्तों, शांति में एक साथ रहने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? बताइए। 17 मई, 18 मई, 10 मई या 15 मई? दोस्तों इसका जवाब होगा 17 मई। 17 मई को दोस्तों शांति में एक साथ रहने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। दोस्तों इसे भी जानिए, UNGA द्वारा 2017 में इसे घोषित किया गया था। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, हमारा चैनल नया है, इसलिए मुझे आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है। बताइए, यदि आप लोग नहीं करेंगे तो कौन करेगा। अब आइए दोस्तों पढ़ते हैं ताबड़तोड़ रिवीजन। हाल ही में किसने भारत और बांग्लादेश ऑनलाइन सम्मेलन का आयोजन किया? बताइए दोस्तों। एसोचैम। एसोचैम ने दोस्तों भारत बांग्लादेश ऑनलाइन सम्मेलन का आयोजन किया। अगला है, किस राज्य द्वारा जनसेवक कार्यक्रम शुरुआत किया गया? बताइए दोस्तों। कर्नाटक। कर्नाटक राज्य सरकार द्वारा जनसेवक कार्यक्रम शुरुआत किया गया। ये दोस्तों अभिषेक डालमिया किस राज्य के क्रिकेट संघ के अध्यक्ष बने? बताइए। पश्चिम बंगाल राज्य के क्रिकेट संघ के अध्यक्ष बने दोस्तों कौन? अभिषेक डालमिया। अगला है, यूरोपीय संसद द्वारा किसे आयुर्वेद रत्न पुरस्कार दिया गया? बताइए दोस्तों। डॉक्टर प्रताप चौहान को यूरोपीय संसद द्वारा आयुर्वेद रत्न पुरस्कार दिया गया। बताइए दोस्तों, किस राज्य सरकार द्वारा प्राणवायु कार्यक्रम लॉन्च किया गया? बताइए। कर्नाटक सरकार द्वारा प्राणवायु कार्यक्रम को लॉन्च किया गया। अगला है, किस मंत्रालय द्वारा चैंपियंस पोर्टल लॉन्च किया गया? बताइए। MSME मंत्रालय द्वारा चैंपियंस पोर्टल लॉन्च किया गया। अगला है, मुफ्त व कैशलेस बीमा प्रीमियम सुविधा देने वाला पहला राज्य बताइए कौन है? बताइए। महाराष्ट्र। दोस्तों जानिए, महाराष्ट्र मुफ्त व कैशलेस बीमा प्रीमियम की सुविधा देने वाला पहला राज्य है, इंपॉर्टेंट है।
बताइए दोस्तों, ऑस्ट्रिया में भारत के नए राजदूत कौन बनाए गए हैं? जयदीप मजुमदार बनाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पाकिस्तान वायुसेना में हिंदू समुदाय के पायलट कौन बने हैं? बताइए। राहुल देव जी बने हैं। बताइए दोस्तों, किस देश ने मुद्रा स्फीति से निपटने के लिए अपनी मुद्रा का नाम बदलकर तोमान रखने का निर्णय लिया? बताइए। ईरान ने। दोस्तों ये भी जानिए, एक तोमान 10,000 रियाल के बराबर होता है और एक तोमान 100 घेरन के बराबर होता है। और दोस्तों अब बताइए, ईरान की राजधानी क्या? बताइए। तेहरान होती है। और दोस्तों ईरान के राष्ट्रपति कौन है? बताइए। हसन रूहानी जी है। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिए, आप अपना कर्तव्य पूरा कीजिए। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। आपका दिन शुभ हो। Thank you.